दोस्तों इस समय है हम हाईवे पर खड़े हुए और आप देख सकते हैं यह रास्ता जाता है देरदुन के लिए और यह रास्ता जाता है सिद्धा चंडी चौक की तरफ और आपने आते जाते समय आपने यह मूर्थी देखी होगी तो आपको ले चलते हैं अंदर देखते हैं सिर्व जी की पर्तिमा स्वामी बिवे का नंद पार कहें देखते हैं अब कापी सर्दाहालो देखने के लिए पहुचे हुए है यहाँ पे लोग फोटू खीषते हैं क्योंकि सबसे फेमस सिमोर्थी है यहाँ यह देख सकता है आप मैं दिखाता हूँ आपको चरो तरफ का नजारा ही देखिए आप तो सादू महात्मा बैठे हुए है यहाँ आप और आप उस तरफ दिखाते हैं यह देखिए आप उस लोग अधर बैठे हुए है और यह देख सकते हैं आप कि एक सो आठ फिट है लंबी है यह और यह स्वामी बीवे का अनंद पार्क में बनाई गई है तो आपने देरदुन जाते समय यह आते समय आपने यह मूर्थी आपने देखी होगी सबसे उची मूर्थी है एक सो आठ फिट की देख सकते हैं आप अगर बहुत खुब्सूरत पार के दोस्तों यह अगर आप आते हो तो यहां पर आप अच्छा बैटने के लिए अच्छा यहां पर और मैं पास से दिखाता हूं आपको थोड़ा कि देखे आप हरहर महादेव कि देखे दोस्तों आप कि दोस्तों और में आपको प्रूद bless कि दोस्तों कि दो मैं भuhan आप यहां कि दोस्तों यहां तो यह पार्क आप देख सकते हैं यहां पर काफी खुप सुरत पार्क है यह देखिए आप मैं आपको चरो तरप का नजरा दिखाता हूं यहां से और सामने ही पार्क के आगे हाईवे हैं यह देखिए आप और आपको आगे ले चलता हूं मैं गंगा जी के किनारे यहां पर छोटा सा घाट है यह देख सकते हैं आप यहां पर लोग इश्णान कर रहे हैं यह देख सकते हैं यहां यह देख सकते हैं अब